Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव से पहले एफआईआर का दौर शुरू हो गया है और एफआईआर कांग्रेस के दिग्गज नेताओं के खिलाफ दर्ज कराई जा रही है। लंबे वक्त से शिवराज सरकार को प्रदेश की अब तक की सबसे भ्रष्ट सरकार बताने वाले कांग्रेस नेताओं को अब निशाने पर लिया जा रहा है। तो आखिर क्यों अचानक ही कांग्रेस नेता आए एमपी सरकार के निशाने पर, देखते हैं ये।
Madhya Pradesh में कांग्रेस महासचिव Priyanka Gandhi के खिलाफ 24 घंटे के अंदर 41 एफआईआर दर्ज की गई है। ये एफआईआर दर्ज अलग अलग जिलों में दर्ज कराई गई है। प्रियंका के साथ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ का भी नाम एफआईआर में है। कांग्रेस के दूसरे तमाम नेताओं के खिलाफ भी पुलिस में शिकायत की गई है। बीजेपी का दावा है कि Priyanka Gandhi और कांग्रेस के दूसरे नेताओं ने प्रदेश की बीजेपी सरकार पर भ्रष्टाचार के झूठे आरोप लगाए हैं। दरअसल ज्ञानेंद्र अवस्थी नाम के व्यक्ति के नाम से एक पत्र वायरल हुआ, जिसमें पचास फीसदी कमीशन मांगने का जिक्र किया गया। इसी पत्र को कांग्रेस के नेताओं ने भी पोस्ट किया था, जिस पर उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। लेकिन इन एफआईआर को लेकर कांग्रेस ने और आक्रामक रवैया अपना लिया है। कांग्रेस महासचिव वेणुगोपाल ने कहा कि Priyanka Gandhi, rahul gandhi, मल्लिकार्जुन खड़गे और सभी कांग्रेस नेताओं के खिलाफ सैकड़ों एफआईआर दर्ज कर सकते हैं। Madhya Pradesh सरकार हो या बीजेपी सरकार, भ्रष्टाचार का मुद्दा उठाना और अब केंद्र सरकार और भाजपाइयों की आदत बन गई है। लेकिन हम इन सब चीजों से डरने वाले नहीं हैं। हम भ्रष्टाचार का मुद्दा उठाएँगे। Madhya Pradesh सरकार पूरी तरह से भ्रष्ट है। मध्य प्रदेश कांग्रेस प्रमुख कमलनाथ ने दावा किया कि भ्रष्टाचार के हजारों मामले हैं, किस किस मामले में शिवराज सरकार विरोधियों का मुंह बंद करने की कोशिश करेगी। दूसरी ओर सीएम Shivraj Singh चौहान ने कहा कि विपक्षी दल सोशल मीडिया पर झूठ फैला रहा है। वैसे जिन धाराओं में कांग्रेस नेताओं के खिलाफ मामले दर्ज किए गए हैं वो सभी जमानती हैं। ऐसे में इसे सिर्फ डराने वाली कार्रवाई माना जा रहा है। लेकिन कांग्रेस सांसद rahul gandhi पहले ही ऐलान कर चुके हैं कि डरो मत। db live ki report.